Welcome everyone, welcome to JR'S Mantra. I am Rajnish. आज हम लोग इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग का यूनिट फाइव देखने जा रहे हैं। यूनिट फाइव में हम लोग इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन के बारे में पढ़ रहे थे। ऑलरेडी हम लोग बहुत सारे टॉपिक कवर कर चुके हैं। आज के इस टॉपिक में हम लोग आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे Greenhouse इफेक्ट होता क्या है, ठीक है। तो सबसे देखो, लास्ट लेक्चर में हम लोग नॉइज़ पोल्यूशन के बारे में डिटेल से पढ़े थे और उसी यूनिट में एक और टॉपिक है Greenhouse इफेक्ट। देखो, सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि एक्चुअली में Greenhouse होता क्या है, what is Greenhouse. हम लोग क्या टॉपिक पढ़ेंगे, तो सबसे पहले समझेंगे कि Greenhouse एक्चुअली में होता क्या है, ठीक है। उसके बाद पढ़ेंगे कि गैसेज क्या क्या है, which are the gases which is responsible for the Greenhouse effect, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कॉज, ठीक है, क्यों होता है Greenhouse गैसेस, कॉजेज। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इसका इम्पैक्ट, ठीक है, हम लोगों के लाइफ में इसका क्या इंपैक्ट होगा, इन्वायरमेंट पे इसका क्या इंपैक्ट होगा। ये चार टॉपिक रहेगा। उसके बाद लास्ट में आपको एक दो क्वेश्चन है वो भी हम बताएँगे कि क्या क्या आ सकता है, ठीक है। तो पहले हम समझा देते हैं, उसके बाद आपका आपको जो भी नोट्स है वो पीडीएफ के फॉर्मेट में मिल जाएगा, ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा नोट्स। और साथ ही साथ हम नोट्स को एक रीडआउट भी कर देंगे, एक बार समझा देंगे, बता देंगे, आप उसको एक बार, बस एक बार देख लेना, रिवाइज कर लेना, सफिशियंट है आपके सेमेस्टर के एग्जाम में। सबसे पहले कि समझो कि ये Greenhouse होता है क्या। देखो, बहुत सारे यूरोप, यूरोपियन कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पे टेम्परेचर है पूरा सालों भर वो वार्म नहीं होता है, गर्म नहीं होता है, ठीक है। मतलब वहाँ ठंडा सालों भर होता है, टेम्परेचर 10 डिग्री 8 डिग्री के आसपास होता है, सब इवन समर में भी। तो उन लोग फल सब्जियां उगाने के लिए एक टेक्निक का यूज़ करते हैं। देखना यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, एक घर है वो बना हुआ है, किस, किस, किस चीज़ से बना हुआ है, वो ग्लास से, शीशे से बना हुआ है, और उसके अंदर बहुत सारे फ्लावर या फ्रूट्स के पौधे होते हैं, प्लांट्स होते हैं। ध्यान से समझना हम क्या बोल रहे हैं, ये जो ग्लास के प्लांट ये होते हैं, हाउसेज होते हैं, जो ग्लास का घर बना होता है, उसमें होता क्या है, एक एक्चुअली इसका मैकेनिज्म क्या है, छोटे-छोटे ग्लास का जो पैनल्स होता है उसी से बनाया जाता है। तो इसमें सन का जो रे है, सन का जो रेडिएशन है, जो भी इसमें लाइट होगा, इसके अंदर तो चला जाता है, ध्यान से समझना, इसके अंदर चला जाता है और वो एयर को वार्म कर देता है, अंदर का जो कंडीशन है उसको गर्म कर देता है, ठीक है। बाहर का टेम्परेचर कुछ और है और अंदर का टेम्परेचर कुछ ज़्यादा होगा, ठीक है। उसके बाद ये जो लाइट है वो इंट्रैप्ड होता है, रेडिएशन है उसके अंदर फंस जाता है, इंट्रैप्ड हो जाता है, वो पूरा का पूरा बाहर नहीं निकल पाता। कुछ लाइट है वो अंदर ही रिफ्लेक्ट होकर फिर वापस चला जाता है, जिससे क्या हो जाता है कि ये ग्लास का जो हाउस है उसके अंदर टेम्परेचर बढ़, बढ़ जाता है। ये क्या है सर? तो सर ये इसको हम बोल रहे हैं ग्लास हाउस, ग्लास से बना हुआ हाउस, ठीक है, ग्लास से बना हुआ हाउस। तो इसमें होता क्या है, तो पेड़ पौधे उगाए जाते हैं, फार्मिंग किया जाता है। कहाँ किया जाता है? तो ठंडे कंट्री में जहाँ पे टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है। अंदर अगर मान लो इंडिया में करोगे तो तुरंत सब जल जाएगा। ऑलरेडी यहाँ टेम्परेचर 40 है और ये ग्लास वाला घर बना दोगे तो 60-70 डिग्री तक हो जाएगा, पूरा का पूरा पेड़ पौधा खराब हो जाएगा, ठीक है। तो वार्म रीजन में नहीं किया जाता, कोल्ड रीजन में करते हैं। तो ये जो ग्लास का हाउस है जिसमें सन के रेडिएशन को इंट्रैप करके अंदर का जो इन्वायरमेंट है उसको वार्म किया जाता है, इसी को बोला जाता है Greenhouse. ये ग्लास से बना हुआ घर है, इसी को क्या बोलते हैं हम? Greenhouse बोलते हैं। Green, G R double N, green house, ठीक है, इतना समझ में आ गया Greenhouse. अब सिमिलरली कुछ ऐसा ही हम लोग के अर्थ पे देखने को मिलता है। ध्यान से समझना, हम लोग का देखो ये प्यारा अर्थ है, ठीक है, हम लोग इस पे रहते हैं और इसके चारों तरफ जो एयर का लेयर होता है उसी को क्या बोला जाता है? एटमो-, एटमॉस्फेयर बोलते हैं। हम बोल रहे हैं ये अर्थ है, ठीक है, ये क्या है? अर्थ है। और ये बाहर का जो लेयर है ये गैसियस लेयर है, इसको क्या बोल रहे हैं? एटमॉस्फेयर बोल रहे हैं, ठीक है। ये क्या है? गैसियस लेयर, गैसियस लेयर, इसी को बोला जाता है, अ, एटमॉस्फेयर। देखो ये, अ, जो एटमॉस्फेयर है हम लोग के जीवन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो होगा क्या, इसमें जो अर्थ का रेडिएशन होगा, बहुत सारा रेडिएशन होगा, बहुत सारा रेज हैं वो अर्थ पे आएंगे। अर्थ पे आने के बाद ये टकराकर कुछ रेज है वो वापस चला जाएगा, इन्वायरमेंट में ये वापस चला जाएगा, रिटर्न हो जाएगा। कुछ एयर होते हैं, मतलब कुछ, अ, रेज होगा जो रेडिएशन होगा, यहाँ पे हम बोल रहे हैं रेडिएशन, ठीक है, ये, अ, क्या है? सन रेडिएशन है। कुछ रेडिएशन है वो रिफ्लेक्ट होता है और एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट गैसेस से टकराकर फिर से ये अर्थ पे चला आता है, ठीक है। और ये बहुत ज़रूरी है रेडिएशन को, अ, रिफ्लेक्ट होना। मान लो कि, अ, नाइट में, जैसे दिन में तो सन का, ध्यान से समझना, दिन में तो सन का लाइट है वो अर्थ तक पहुंच रहा है और अर्थ पे टकराकर वो वापस चला जा रहा है और साथ ही साथ कुछ एयर, अ, सॉरी रेडिएशन है वो रिफ्लेक्ट होकर अर्थ के सरफेस पे भी आ रहा है। लेकिन नाइट में तो हम लोगों के पास अर्थ का, अर्थ पे कोई भी सन का रेडिएशन नहीं आता है। तो ये जो, अ, रिफ्लेक्शन होता है, इसी रिफ्लेक्शन के कारण हम लोग को रात में भी, अ, जो है वो गर्मी रहता है और ये बहुत ज़रूरी है लिविंग के लिए, मतलब लिविंग, अ, ऑर्गेनिज्म के लिए, लिविंग बींग्स के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर ये रिफ्लेक्शन नहीं होगा, देखो मान लो अब ये सन है इधर, थो-, थोड़ा सा इधर बना रहे हैं समझने के लिए, आपको समझाने के लिए, अगर सन इस तरफ है, ठीक है, तो इधर क्या होगा या इस रीजन में क्या होगा, कुछ भी सन का लाइट नहीं होगा तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाता है, बहुत ज़्यादा ठंड हो जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा बाबू कि बहुत सारे, बहुत सारे क्या रहेंगे, गैस, गैसेज रहेंगे। जब सन इधर उधर चला जाएगा तो इसका जो रे है वो वापस आएगा और इसको रिफ्लेक्ट कर देगा, इसका जो रे है वो रिफ्लेक्ट कर देगा, तो नाइट में भी इधर टेम्परेचर क्या रहेगा, बना हुआ रहेगा। किसके कारण? तो रेडिएशन के रिफ्लेक्शन के कारण। अगर पूरा पूरा रे-, आ, जो रेडिएशन है वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा तो रात में हम लोग बहुत ज़्यादा ठंडा फील करेंगे। ध्यान से सुनना हम क्या बोल रहे हैं कि अगर ये रिफ्लेक्शन नहीं होगा तो हम लोग रेडिएशन का रिफ्लेक्शन यानी, आ, गैस से ये टकराकर फिर से धरती पे नहीं जाएगा तो हम लोग रात में बहुत ज़्यादा ठंड फील करेंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर लो हो जाएगा। तो ये एटमॉस्फेयर का होना ज़रूरी है, इसमें जो गैसेज है उनका होना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये जो Greenhouse इफेक्ट था कि अंदर में जो रेडिएशन है वो इंट्रैप्ट हो जाता था, रिफ्लेक्ट होकर अंदर ही फंस जाता था, वार्म कर दे रहा था, बिल्कुल वैसा ही कंडीशन अर्थ पे होता है और इसीलिए हम लोग जीवित भी हैं, नहीं तो ठंड से मर जाते रात में, ठीक है। तो रिफ्लेक्शन होना जरूरी है, रेडिएशन इधर अर्थ का जो सन का लाइट होगा वो रिफ्लेक्ट होगा, चला जाएगा। बहुत सारा ह्यूज अमाउंट में रेडिएशन है वो वापस चला जाता है, स्मॉल अमाउंट में ये जो रेडिएशन है वो रिफ्लेक्ट होकर धरती पे आता है। अगर पूरा पूरा रिफ्लेक्ट हो जाएगा तो हम लोग गर्मी से मर जाएंगे, अगर रिफ्लेक्ट नहीं होगा तो हम लोग ठंड से मर जाएंगे। तो ठीक ठाक अमाउंट में यहाँ पे गैस का रहना जरूरी है, ठीक है। तो ये हो गया Greenhouse. Greenhouse समझ गए क्या होता है, तो फिर से एक बार समझ लेना। एक ग्लास का हाउस होता है जिसमें रेडिएशन आता है और इंट्रैप हो जाता है, फंस जाता है और अंदर का टेम्परेचर बढ़ जाता है, इसी को Greenhouse बोलते हैं। बिल्कुल सिमिलरली हम लोग का यही चीज़ अर्थ पे होता है। अर्थ पे सन का लाइट आता है, ये टकराता है सरफेस से, वापस जाने लगता है, तो बहुत सारा रे तो वापस चला जाता है, बट उसी में से कुछ रे है वो गैस से टकराकर फिर वापस धरती पे आ जाता है और इसी को बोला जाता है Greenhouse. समझ में आ गया Greenhouse समझ में आ गया इतना क्या होता है। अब हम लोग समझते हैं कि कौन-कौन सा गैस है वो Greenhouse के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो गैसेस जो रिस्पॉन्सिबल है Greenhouse के लिए वो कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, मीथेन है, और इसके अलावा सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, एन ओ एक्स है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ठीक है। ये these gases are responsible. इसके, इसके अलावा वेपर होता है, ठीक है, वेपर होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है, मतलब जल, जल का जो बाष्प बनता है वो भी Greenhouse के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ओजोन होता है वो भी Greenhouse के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Greenhouse कहने का मतलब है कि ये जो, आ, ये सब गैसेज हैं, carbon dioxide, methane, C F C, chlorofluorocarbon, आ, ये पहले एसी रेफ्रिजरेटर हम लोग जो डीओ लगाते हैं उसमें सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। नाइट्रस ऑक्साइड ये फर्टिलाइजर में होता है, जब हम लोग खेती करते हैं तो, आ, खाद जो छिड़का जाता है वहाँ से N O X nitrous oxide निकलता है। वेपर और ओजोन तो समझ रहे हो ओ थ्री। तो these, these gases are responsible for the Greenhouse effect, ये रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन हो क्या, समझ में आ गया कौन कौन सा गैसेस होते हैं, लेकिन अब हो क्या रहा है ध्यान से समझना। हम लोग बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री डेवलप कर लिए, बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन होने लगा, यानी फॉसिल्स फ्यूल्स है, डीजल, पेट्रोल, कोयला, ये सबको जलाने लगे। आइदर एकदम ध्यान से सुनना, देखो क्या बोल रहे, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होने के कारण फॉसिल, फॉसिल्स फ्यूल को जलाने से बहुत ज़्यादा गैसेस निकलने लगा, डिफॉरेस्ट्रेशन करने लगे, पेड़ों की कटाई होने लगी। तो ये सब के कारण क्या हो रहा है कि ये जो गैसेज हैं, जो गैस जो, रेडिएशन को वापस भेजता था उसका संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, उसका क्वांटिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो वो बहुत ज़्यादा रे को क्या करने लगा, रिफ्लेक्ट करने लगा है, जिससे हम लोग का अर्थ है वो वार्म होने लगा, गर्म होने लगा। इसी को बोला जाता है ग्लोबल वार्मिंग। पूरा का पूरा अर्थ है उसका टेम्परेचर बढ़ रहा है। और ये ग्लोबल वार्मिंग किसके कारण होता है, तो Greenhouse इफेक्ट के कारण होता है। Greenhouse इफेक्ट के बाद अगला टॉपिक हम लोग का ग्लोबल वार्मिंग ही है, और ग्लोबल वार्मिंग के बाद एसिड रेन, दो टॉपिक और बचा है उसको भी हम लोग कंप्लीट कर देंगे। तो आ, हम पूछेंगे कि ये Greenhouse का यानी इफेक्ट है, Greenhouse इफेक्ट है, उसके लिए क्या-क्या चीजें रिस्पॉन्सिबल है, तो बोलोगे सर फैक्ट्री और इंडस्ट्री। फैक्ट्री और इंडस्ट्री से बहुत ज़्यादा ह्यूज क्वांटिटी में आ, बहुत सारे गैसेज निकलते हैं जो हम लोग के एटमॉस्फेयर को पॉल्यूटेड कर रहे हैं और साथ ही साथ Greenhouse इफेक्ट को भी बढ़ा रहे हैं। उसके बाद है कि एग्रीकल्चर, खेती करने से, फर्टिलाइजर के छिड़कने से नाइट्रस ऑक्साइड निकलता है, वो भी Greenhouse के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। These, these are the example. Deforestation, deforestation होने से यानी पेड़ों की कटाई से भी हम लोग Greenhouse इफेक्ट से जूझ रहे हैं। इसके बाद इंपैक्ट क्या है, what is the impact of greenhouse effect. देखो जैसे ही ग्लोबल वार्मिंग होगा, टेम्परेचर अर्थ का बढ़ जाएगा, तो जो आइसेज हैं, ग्लेशियर है, वो पिघलने लगेंगे और समुद्र का जो लेवल है वो राइज कर जाएगा। समझ में आ गया। टेम्परेचर चेंज होने से, टेम्परेचर के बढ़ने से क्लाइमेट कंडीशन बढ़ जाएगा, कहीं पे बहुत ज़्यादा सूखा होगा, कहीं पे बहुत ज़्यादा बाढ़ हो जाएगा। टेम्परेचर बढ़ गया तो इवेपोरेशन ज़्यादा हो जाएगा। ध्यान से सुनना, एक जगह पे इवेपोरेशन हो गया वाटर का, वाटर का इवेपोरेशन होकर बादल बन गया, तो ज़्यादा इवेपोरेशन हो गया तो इधर बाढ़ बन गया। अब ये बादल कहीं पे जाएगा, बहुत ज़्यादा बारिश हो जाएगा, तो जहां पे बहुत ज़्यादा बारिश होगा वहां पे बाढ़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये Greenhouse इफेक्ट का ये सब इंपैक्ट्स हैं। क्या क्या बोले तो ग्लेशियर का पिघलना और सन, ये सी यानी समुद्र के लेवल का राइज होना, समझ में आ रहा है ये चीज। इसके बाद आ, हम बोले क्लाइमेट चेंज होगा, कहीं पे बाढ़ आ जाएगा, कहीं पे सूखा आ जाएगा, ठीक है। These are the impact of, और we can say effect of the greenhouse effect. Greenhouse effect का Greenhouse समझ में आ गया, इसी को Greenhouse इफेक्ट भी कहा जाता है। आ, जो ये होता है रिफ्लेक्शन होता है, रेडिएशन का रिफ्लेक्शन होता है और अर्थ का जो टेम्परेचर बरकरार रहता है, बना हुआ रहता है, इसी को हम लोग Greenhouse बोलते हैं। अब ध्यान से समझना, अब जो भी आपको समझाए हैं उसको नोट्स जो पीडीएफ है उसको एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हम एक्सप्लेन कर देते हैं, कुछ क्वेश्चन है वो आपको बताते हैं और पीडीएफ का जो नोट्स है वो आपको ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आगे, अभी देख लेते हैं एक एक एक, एक चीज़ को अभी हम समझें, अब इसी को पढ़ भी लेते हैं।
तो जितना भी कुछ अभी आपको हम Greenhouse इफेक्ट के बारे में बताए थे, यहाँ पे शॉर्ट ड्यूरेशन में, छोटे से समय में आपको रीड आउट करके समझा देते हैं। देखो यहाँ पे Greenhouse इफेक्ट का डेफिनेशन लिखा हुआ है, a greenhouse is a house मेड ऑफ ग्लास, जो किससे बना होता है, ग्लास से बना होता है, which is use to grow plants, जो, अ, प्लांट्स को ग्रो करने के लिए हम लोग बनाते हैं, ठीक है, प्लांट्स को ग्रो करने के लिए, के लिए बनाया जाता है। इन विच सन्स रेडिएशन, यानी सन का जो रेडिएशन होता है, warm the air inside, uh, green houses. देखो यहाँ पे आपको Greenhouse दिख रहा होगा, यहाँ पे भी दिख रहा होगा और आपके स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। इसके अंदर जो एयर होता है वो क्या होता है, वार्म हो, वार्म हो जाता है, गर्म हो जाता है। उसके बाद देखना, heat which is enter in green house can not escape, वो बाहर नहीं निकल सकता। एस्केप आउट, वो बाहर, एस्केप आउट का मतलब वो बाहर नहीं आ सकता। एंड वार्म द हाउस, और वो क्या करता है, घर को गर्म कर देता है। Which is essential for growth of plant. तो ठंडे रीजन में जनरली इसका यूज़ किया, किया जाता है, जहाँ पे, अ, नॉर्मल इन्वायरमेंट में, अ, पेड़ पौधे को ग्रो नहीं किया जा सकता, ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो उसके बाद देखना, similarly in case of earth atmosphere, यानी अर्थ के एटमॉस्फेयर में भी सेम यही होता है। During the day sun heat up earth atmosphere, during the, uh, day sun क्या करता है, वो हीट कर देता है। Uh, during the day sun heat up earth at atmosphere, earth का जो एटमॉस्फेयर होता है उसको हीट कर देता है, हीट अप कर देता है। But at night when the earth cool down, ठीक है, जब नाइट होता है तो अर्थ क्या हो जाता है, कूल डाउन हो, हो जाता है, वहाँ पे अर्थ का टेम्परेचर आ नहीं रहा है, अर्थ का रेडिएशन हो नहीं रहा है, cool down. The heat radiant back into the atmosphere, uh, by the gases, जो गैसेज होते हैं, इस इन्हीं गैसों को Greenhouse गैस भी कहा जाता है। ये Greenhouse गैस क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर से वो बैक कर देते हैं, हीट का जो रेडिएट होता है उसको बैक कर देते हैं into the atmosphere by the gases in, uh, earth, earth atmosphere. वो एटमॉस्फेयर जो होता है वो, uh, रेडिएशन को रिफ्लेक्ट कर देता है, बैक कर देता है। कहाँ करता है, तो अर्थ एटमॉस्फेयर पर करता है। ड्यू टू दिस प्रोसेस, जिस कारण से इस प्रोसेस से the surface of earth become warm, और जो अर्थ होता है वो वार्म हो जाता है। कब, नाइट में। देखो बोले थे कि दिन में कोई प्रॉब्लम नहीं होता, आपको समझाए भी थे कि, अ, राइट, अ, लाइट का जो रेडिएशन होता है वो रिफ्लेक्ट होगा और जो अर्थ का, अ, इन्वायरमेंट है वो गर्म हो जाएगा, ठीक है। That make the earth survival for living, uh, living beings, जो लिविंग बींग्स जितने भी एनिमल्स ह्यूमन हैं या प्लांट्स हैं उन लोगों के सर्वाइवल के लिए फिर ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, अ, रेडिएशन का रिफ्लेक्ट होना। उसके बाद देखना, the gases which are responsible for greenhouse effect is known as greenhouse gases. जो Greenhouse कंडीशन होता है, जो Greenhouse इफेक्ट होता है, उसके लिए जो गैसेज रिस्पॉन्सिबल होते हैं उनको Greenhouse, Greenhouse गैसेज कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखना, Due to increase in level of greenhouse gases, greenhouse gases के इंक्रीज होने से सोलर रेडिएशन इंक्रीजेस, जो सन का रेडिएशन होता है वो भी इंक्रीज हो जाता है, which is responsible for the increase in temperature, जो टेम्परेचर इंक्रीज होने के लिए या अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, at the earth, earth surface, which is also known as global warming, और इसी को हम लोग ग्लोबल वार्मिंग भी कहते हैं। तो उम्मीद है कि ये फर्स्ट पेज आपको समझ में आ गया होगा। इसका नोट्स है वो आपको मिल जाएगा व्हाट्सअप ग्रुप पे, ठीक है। नेक्स्ट पेज देखते हैं, greenhouse gases. Greenhouse gases कौन कौन से हैं, तो देखना greenhouse gases are the gas that absorb sun's radiation, जो सन्स के रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है। देखो ये सन का रेडिएशन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ अर्थ सरफेस पे आया, ये क्या करता है, इसको एब्जॉर्ब करके बाद में फिर अर्थ सरफेस पे रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। तो greenhouse gases are the gas that absorb, या फिर आप बोल सकते हो यहाँ पे रिफ्लेक्ट, वो क्या करता है, रिफ्लेक्ट कर देता है sun's radiation and create a greenhouse effect, और वो Greenhouse इफेक्ट को क्रिएट करता है, ठीक है। जैसे यहाँ से सन का रेडिएशन है, वो हीट है, वो वापस जा रहा था, तो ये हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। एब्जॉर्ब करने के बाद फिर से इसमें रेडिएशन स्टार्ट होगा, फिर से ये अर्थ जो एनर्जी है उसको रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। तो greenhouse gases are following, carbon dioxide, ये 56% है, जितने भी Greenhouse इफेक्ट होते हैं या गैसेज हैं उनमें 56% कार्बन डाइऑक्साइड है। मीथेन है वो 18% है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC है वो 13% है, जो हम लोग डीओ या एसी यूज़ करते हैं या रेफ्रिजरेटर से ये CFC gases का आ, निकलता है। अब तो बहुत ज़्यादा कंट्रोल हो चुका है, अब बहुत कम ही इसका आ, मतलब प्रोडक्शन होता है रेफ्रिजरेटर और एसी से, ठीक है। ओजोन भी रिस्पॉन्सिबल है Greenhouse के लिए, और नाइट्रस ऑक्साइड NOx ये भी रिस्पॉन्सिबल है Greenhouse गैसेज या Greenhouse इफेक्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद देखना cause of greenhouse effect, किन किन कारणों से Greenhouse इफेक्ट होता है। तो जो भी एक्टिविटी इन सब गैसों गैस का प्रोडक्शन बढ़ा देगा, ये क्वांटिटी इंक्रीज कर देगा, जितना ज़्यादा गैस होगा उतना ही ज़्यादा यहाँ पे रेडिएशन का रिफ्लेक्शन होगा, उतना ही ज़्यादा गैसेज हैं एब्जॉर्ब करके फिर से अर्थ सरफेस पे इसको भेज देंगे, ठीक है। तो जितना ज़्यादा एब गैसेज होगा उतना ही ज़्यादा हीट का यहाँ पे एब्जॉर्प्शन होगा, ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेगा और हीट को बाद में रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। उसके बाद देखना cause of greenhouse gases, तो the major cause of greenhouse gases effect are following. दो मेजर कॉज है Greenhouse इफेक्ट का, वो फॉलोइंग है। पहला है burning of fossils fuels. Fossils fuels मतलब जीवाश्म, जैसे कोयला, जीवाश्म से मिलने वाला फ्यूल, जैसे कोल हो गया, diesel, petrol, these are the fossils fuels. They are widely use in the transportation, transportation में ये वाइडली यूज होता है। And to produce electricity, electricity produce करने में भी इसका यूज होता है। कोयला से थर्मल पावर प्लांट में बिजली बनाया जाता है, ठीक है। कोयला का यूज़ करते हैं बॉयलर में पानी को गर्म करने में, और उसका जो बाष्प होता है फिर वहाँ से हम लोग को इलेक्ट्रिसिटी मिल जाता है, टरबाइन को चलाते हैं। देखो the burning of fossils fuels release carbon dioxide, और फॉसिल्स फ्यूल्स यानी डीजल, पेट्रोल और कोयला के जलाने से सी ओ टू मिलता है। और सी ओ टू क्या करता है, कौन सा गैस है, तो Greenhouse गैस है। तो उम्मीद है चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। इसको आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है, तो काफ़ी हेल्प मिलेगा आपको। उसके बाद है डिफॉरेस्ट्रेशन, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। डिफॉरेस्ट्रेशन का मतलब होता है जंगल की कटाई या पेड़ों की कटाई। Plants and trees takes C O two, carbon dioxide को क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, और किसको रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन को ये रिलीज कर देते हैं। Due to cutting of trees there is considerable increase in greenhouse gases. जब हम लोग ट्री को काट देंगे तो वो कंजम्पशन है, वो रिडक्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का, वो घट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन कम है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रहा, बढ़ रहा है, तो इससे Greenhouse इफेक्ट भी बढ़ेगा। फार्मिंग से भी Greenhouse इफेक्ट रिलीज होता है। नाइट्रस ऑक्साइड है जो फर्टिलाइजर में पाया जाता है, is one of the contributors to the greenhouse effect. Nitrous oxide है वो, उससे भी क्या होता है, Greenhouse गैस निकलता है, यानी फर्टिलाइजर से Greenhouse गैस निकलता है, और फाइनली ये भी रिस्पॉन्सिबल है Greenhouse इफेक्ट के लिए। Industry is the major contributor. Industry और फैक्ट्री होता है, वहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं और गैसेस भी बहुत ज़्यादा रिलीज होता है। The major contributor to greenhouse gases are factories and industries, they release harmful gases in the atmosphere. Atmosphere में बहुत सारे गैसेज है वो रिलीज करते हैं, ठीक है। तो ये सब हो गया। यहाँ पे कॉजेज क्या है, किन किन कारणों से Greenhouse इफेक्ट होता है, तो चार टॉपिक सफिशियंट है। उसके बाद है देखो effect of greenhouse gas. Greenhouse gas का इफेक्ट क्या है, तो देखना अच्छे से देखो, छोटा सा लास्ट टॉपिक है ये। The main effect of mean the main effect of increase greenhouse gases are following. मतलब जब Greenhouse गैसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा तो इसका इफेक्ट क्या होगा। देखो it will result in melting of ice. Ice क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। जब Greenhouse इफेक्ट होगा तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, करेगा मेल्ट करेगा, और इससे इसके कारण क्या हो जाएगा, राइज इन सी लेवल, जो समुद्र का पानी का लेवल है वो राइज कर जाएगा। उसके बाद देखना नेक्स्ट है due to increase in greenhouse gases ozone layer start decreasing. जैसे जैसे Greenhouse गैसेज आएगा पोल्यूशन बढ़ेगा, और पोल्यूशन क्या करता है, ओजोन लेयर को डिप्लिक्ट करता है, डिक्रीज करने लगता है। Ozone layer protect earth surface from harmful harmful ultraviolet rays. Harmful जो अल्ट्रावायलेट अल्ट्रावायलेट रेज होता है उससे हम लोग को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण ओजोन लेयर का डिप्लीशन होता है, घटता है, डिक्रीज कर जाता है। लास्ट पॉइंट है बाबू, इसको भी आप देख ही लो, एक छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, ठीक है। Due to due to greenhouse gases climate condition is changing. ये ग्लोबल वार्मिंग होता है और क्लाइमेट कंडीशन भी चेंज हो जाता है। कहीं कहीं पे बारिश बहुत ज़्यादा होती है, बोले थे टेम्परेचर बढ़ेगा तो वाटर कहीं पे ज़्यादा इवेपोरेट कर जाएगा, तो वहाँ पे ड्रॉट का कंडीशन आएगा, और ये बादल जब यहाँ पे बनेगा तो ये मूव होकर कहीं पे और जाएगा और यहाँ पे बारिश होगी। तो बहुत बहुत ज़्यादा इवेपोरेशन हुआ है तो बहुत ज़्यादा बारिश भी होगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बाढ़ आ जाएगा, और यहाँ पे क्या पड़ेगा, सूखा पड़ जाएगा। तो क्लाइमेट कंडीशन चेंज होने से ये सब होता है। तो उम्मीद है कि चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। आप इसको पीडीएफ को एक बार पढ़ लीजिएगा, सफिशियंट है इतना, ठीक है। यहाँ से आपके सेमेस्टर के लिए क्या क्वेश्चन बन सकता है, क्वेश्चन पहले बनेगा कि what is greenhouse effect. आपसे डायरेक्टली पूछ देगा कि Greenhouse इफेक्ट क्या होता है, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से आप एक समझ सकते हो कि what is greenhouse effect, ठीक है, Greenhouse इफेक्ट क्या है, ठीक है, what are the cause of, what are the cause, causes, या आप लिख सकते हो causes of, of greenhouse effect, ठीक है, ये क्वेश्चन आप लिख लेना Greenhouse इफेक्ट, ठीक है। और इसके बाद इम्पैक्ट भी पूछ सकता है कि what is the impact of, what is impact of, impact मतलब यहाँ पे इफेक्ट बोल रहे हैं, what is impact of greenhouse effect. ये तीन टॉपिक है, आप इसको पढ़ लेना, Greenhouse इफेक्ट, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो लेक्चर है उसमें ग्लोबल वार्मिंग और एसिड रेन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.